सवार हो जाए अगर सर पर कि कुछ पाना है, तो फिर क्या रह जाएगा इस दुनिया में जो हाथ नहीं आना है। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं boxing रिंग में दहशत के दूसरे नाम, इस दुनिया के सबसे महानतम boxer, the greatest ever Muhammad Ali की, जिसके केवल नाम मात्र से विरोधियों के पसीने छूट जाते थे। दोस्तों, आप उनकी महानता का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने अपने लाइफ में प्रोफेशनल तौर पर कुल इकसठ फाइटें लड़ी, जिनमें से छप्पन मुकाबलों में उन्होंने शानदार जीत हासिल की और महज पांच बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा। लेकिन दोस्तों, अली को सिर्फ boxing का बादशाह कहना उनके सम्मान को कम करने जैसा होगा, क्योंकि boxing रिंग के बाहर के करिश्मे ने अली को दुनिया की महानतम हस्तियों में शुमार किया है और पूरे विश्व में उन्हें एक अलग पहचान दी है। अली boxing रिंग के बादशाह होने के साथ ही साथ एक क्रांतिकारी समाज सेवक भी थे, जिन्होंने अमेरिका के अश्वेत लोगों पर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ जमकर आवाज उठाई थी। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय खराब किए हम the greatest Muhammad Ali को जरा करीब से जानते हैं और उनके अद्भुत जीवन से कुछ प्रेरणादायक बातों को सीखने की कोशिश करते हैं। muhammad ali का जन्म सत्रह जनवरी उन्नीस सौ बयालीस को अमेरिका के केंटकी राज्य में लोइसविले नाम की जगह पर हुआ था। बचपन में उनका नाम कैसियस मार्सिलस क्ले था, लेकिन बाद में उन्होंने इस्लाम धर्म को अपनाते हुए अपना नाम बदलकर muhammad ali रख लिया, जिसके बारे में मैं आपको इसी वीडियो में आगे डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों, अली को अपने रंग की वजह से बचपन से नस्लीय भेदभाव का शिकार होना पड़ा था, क्योंकि जब वो पैदा हुए थे उस समय नस्ल भेद चरम पर था और सभी सुविधाओं का बंटवारा लोगों के काले या गोरे रंगों से किया जाता था। एक बार बचपन में एक दुकानदार ने अली को केवल उनके रंग की वजह से पानी पीने से मना कर दिया था और यह बात उनके दिल को चोट कर गई। उसी समय अली ने इस भेदभाव को खत्म करने का ठान लिया। दोस्तों, अली की boxing की शुरुआत भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग घटना से हुई। हुआ कुछ यूं कि अली जब बारह साल के थे तब उनके पिता ने उन्हें एक साइकिल गिफ्ट की थी। अली उस साइकिल को बहुत पसंद करते थे और उसकी जी जान से देखभाल करते थे, लेकिन दुर्भाग्य से उनकी उस साइकिल को किसी ने चुरा लिया, जिस बात से उन्हें बहुत दुख हुआ। लेकिन अली ने ठान लिया कि वह बिना किसी के सहायता से खुद ही चोर को पकड़ेंगे और उसको सजा देंगे। इसी बात को मन में लिए वे अपने एक जान पहचान के पुलिस अंकल के पास गए और फिर साइकिल चोरी की बात बताते हुए उनसे चोर को पकड़ने का तरीका पूछा।
इस बात का जवाब देते हुए अंकल ने कहा, बेटा चोर को ऐसे ही थोड़ी ना पकड़ा जाता है, चोर को पकड़ने और सजा देने के लिए तो boxing आनी बहुत जरूरी है। इस बात को अली ने सीरियसली ले ली और तुरंत ही boxing सीखना शुरू कर दिया। लेकिन समय बीतने के साथ ही साथ उनके अंदर boxing का जैसे जुनून सा हो गया। फिर क्या था, छह साल बाद उन्नीस सौ साठ रोम ओलंपिक में दुनिया ने अली का असली रूप देखा, जब उनका मुक्का गोल्ड पर जा लगा। उस समय अली की उम्र केवल अट्ठारह साल थी। उन्नीस सौ साठ रोम ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने के साथ वे अमेरिका के लोगों में बहुत ही पसंद किए जाने लगे। लेकिन boxing में अली की असली चुनौती तो उनके बाईस साल की उम्र में सामने आई, जब विरोधियों पर बेदर्दी से हमला करने के लिए मशहूर बॉक्सर सनी लिस्टन से उनका मुकाबला होने को आया। दोस्तों, उस समय लिस्टन के सामने टिकने की कोई हिम्मत नहीं करता था, लेकिन muhammad ali ने लिस्टन को हराकर वह मुकाबला अपने नाम कर लिया और उनकी इस जीत ने boxing जगत में हाहाकार मचा दी थी। हालांकि अभी कुछ लोग इसे केवल इत्तेफाक मान रहे थे, लेकिन अली ने अगले ही साल एक बार फिर से सनी लिस्टन को रिंग में पीटकर लोगों की बोलती बंद कर दी और अपने बादशाहत की तरफ एक और कदम बढ़ाया। दोस्तों, छह फीट तीन इंच लंबे muhammad ali जब मुकाबले के लिए रिंग में उतरते थे तो अपोजिशन के मुक्केबाजों की रूह कांप उठती थी। लेकिन दोस्तों, अश्वेत लोगों पर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाने की वजह से muhammad ali के निजी जीवन में काफी उथल पुथल मची रही और फिर इन्हीं सभी समस्याओं से परेशान होकर अली ने इस्लाम धर्म अपना लिया और अपना नाम कैसियस मार्सिलस क्ले को बदलकर muhammad ali रख लिया। अली अपने पुराने नाम को गुलामी की पहचान कहते थे, लेकिन यहां से उनकी परेशानी कम नहीं हुई बल्कि और भी बढ़ गई। वियतनाम युद्ध के समय अली ने अमेरिकी सेना के साथ जाने से मना कर दिया, जिसकी वजह से उनके सभी मेडल्स उनसे छीन लिए गए। इसके अलावा boxing लाइसेंस और पासपोर्ट को भी जब्त कर उन पर बैन लगा दिया गया और पांच साल की जेल की सजा सुनाई गई। लेकिन muhammad ali का हौसला अभी भी पस्त नहीं हुआ। उन्होंने अमेरिकी सरकार की कार्रवाई के खिलाफ लड़ाई लड़ी और आखिरकार कोर्ट ने उन पर लगे हुए आरोपों को सही नहीं मानते हुए फैसले को बदल दिया और उन पर लगाए गए सभी प्रतिबंधों को हटा दिया।
muhammad ali ने उन्नीस सौ इकहत्तर में करीब तीन साल बाद फिर से रिंग में वापसी की, लेकिन वह वापसी के बाद का पहला मुकाबला हार गए और इसी के साथ उनका कभी ना हारने का रिकॉर्ड टूट गया। लेकिन अगली ही फाइट से अली फिर से जीत की राह पर लौटे और उसके बाद से कभी भी पीछे ना देखते हुए boxing में अपनी बादशाहत कायम की। दोस्तों, muhammad ali को इतिहास में दुनिया का सबसे बड़ा हैवीवेट मुक्केबाज कहा जाता है। उन्होंने तीन बार हैवीवेट चैंपियनशिप अपने नाम की है। आखिरकार boxing के सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ते हुए उन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी में अपने कैरियर की अंतिम फाइट लड़ी और फिर उन्नीस सौ चौरासी में उन्हें पार्किंसन नाम की बीमारी हो गई, जिस बीमारी की वजह से उनके हाथ पैर के साथ ही साथ जुबान भी थरथराने लगी। लेकिन अली का संघर्ष आखिरी दिनों तक चलता रहा और वो दुनिया भर में शांति और दोस्ती की तरफ कदम बढ़ाते रहे। दो हज़ार पाँच में उन्हें अमेरिका के सबसे बड़े award Presidential Medal of Freedom से सम्मानित किया गया। दोस्तों, अगर अली के पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो उन्होंने चार शादियां की, जिनसे उनको कुल नौ बच्चे, सात बेटे और दो बेटियां हुईं। उन बच्चों में उनकी सबसे छोटी बेटी लैला अली भी बेहतरीन बॉक्सर रही हैं। muhammad ali ने अपने किसी भी फैन को ऑटोग्राफ देने से मना नहीं किया, क्योंकि जब वो छोटे थे तो उन्होंने उस समय के famous boxer Sugar Ray Robinson से ऑटोग्राफ मांगा था, लेकिन रॉबिन्सन ने उन्हें ऑटोग्राफ नहीं दी और टाइम ना होने का बहाना बनाते हुए आगे निकल गए। रॉबिन्सन के उस बात का अली को बहुत दुख हुआ था और वो नहीं चाहते थे कि उनके मना करने से उनके किसी फैन का दिल टूटे। आखिरकार शांति और दोस्ती की तरफ कदम बढ़ाते हुए हैवीवेट boxing के इस बादशाह ने तीन जून दो हज़ार सोलह को इस दुनिया को अलविदा कह दिया। लेकिन दोस्तों, boxing करने वाले आएंगे और चले जाएंगे, लेकिन the greatest ever हमेशा एक ही रहेगा। दोस्तों, मनुष्य अपने विचारों से बना होता है, वह जैसा सोचता है वैसा ही बन जाता है। अपनी सोच हमेशा पॉजिटिव रखिए, क्योंकि दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं। जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। ये आसमां भी आ जाएगा जमीन पर दोस्तों, बस हमारे इरादों में जीत की गूंज चाहिए। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।